नमस्कार दोस्तों, BSc 3rd year के आगे लेक्चर में अपन पढ़ते हैं। तो अब हम पढ़ेंगे अंतरकलन का प्रमेय। तो अंतरकलन के प्रमेय को समझने के लिए सबसे पहले इसके सूत्र के बारे में ध्यान होना चाहिए। अंतरकलन का सूत्र, तो अंतरकलन का सूत्र कहता है कि डेल की पावर एन एफ एक्स बराबर अचर होगा। यानी अगर डेल की पावर एन दे रखी होगी और यहाँ पे एफ एक्स दे रखा होगा तो आंसर अचर आएगा। इसका मतलब है कि डेल की पावर जो एन है वही एफ एक्स की पावर होगी एन, और उसका आंसर आएगा अचर। अचर यानी आएगा फैक्टोरियल एन आएगा। फॉर एग्जांपल देखते हैं अपन, इसमें अपन ने एग्जांपल ले लिया, एग्जांपल लिया अपन ने कि डेल की पावर सिक्स और एक्स की पावर सिक्स हो गई, मतलब दोनों की घात समान है, यानी एन और एफ एक्स की घात समान है, तो इसका आंसर आएगा अचर। अचर का मतलब है इसका आंसर आएगा फैक्टोरियल सिक्स। फैक्टोरियल सिक्स का मतलब होता है six into five into four into three into two, ठीक है। अब देखिए दूसरा क्या फॉर्मूला है, अगर डेल की power n plus one F x आ जाए तो इसका आंसर होगा जीरो। यानी, यानी क्या होगा कि डेल की घात ज़्यादा होगी एफ एक्स से, एफ एक्स से घात ज़्यादा होगी। फॉर एग्जांपल ले लिए ए डेल की पावर सिक्स एक्स की पावर फाइव, तो इसका मतलब क्या हुआ कि एफ एक्स की घात है पाँच और उससे ज़्यादा होगी डेल की घात, यानी एन प्लस वन, यानी पाँच प्लस एक छः घात होगी, तो इसका आंसर सीधा आएगा शून्य। तो इन दो फॉर्मूलों का अंतरकलन के फॉर्मूलों में प्रयोग करना है तो उससे आसानी से आगे वाले एग्जाम्पल हो जाएंगे। तो एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट देखते हैं अपन कौन सा है। एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट दे रखा है del cube a x cube plus b x square plus c x plus d, ये दे रखा है। तो इसका मान ज्ञात करना है। तो मान ज्ञात कैसे करेंगे, सबसे पहले डेल क्यूब के सारे में अंदर गुणा करवाएंगे, तो ये क्या हो जाएगा a del cube x cube हो गया, फिर b del cube x square plus c del cube x plus d del cube, तो इस प्रकार से हो गया। तो अब अपन लगाएंगे अंतरकलन की मूल प्रमेय। तो मूल प्रमेय कहती है अगर घात डेल की ज़्यादा है और एफ एक्स की कम है, यानी दोनों बराबर नहीं है, तो उसका मान जीरो आएगा। तो इन दोनों में घात बराबर नहीं है, जीरो आएगा, इसमें भी जीरो आएगा और इसमें भी जीरो आएगा। तो हमारे पास बचा क्या, a del cube x cube plus शून्य शून्य और शून्य। तो अब इस पहले वाले को ज्ञात करना है, तो इसका मान कितना आएगा, इसका मान सीधा ही आ जाएगा। देखिए यहाँ पे क्या था, डेल की पावर सिक्स और सिक्स था तो फैक्टोरियल सिक्स आया, और यहाँ पे कितना रखना है, थ्री और थ्री है तो फैक्टोरियल थ्री आ जाएगा, ए फैक्टोरियल थ्री। तो इस प्रकार से आंसर आएगा ए फैक्टोरियल थ्री। तो इसका मतलब हो गया three into two into one into a, तो सिक्स ए हमारा आना चाहिए। लेकिन इसका एक और मेथड है, इसका एक और मेथड है करने का, वो क्या है, वो ये है कि आप लोग इस डेल क्यूब को डेल स्क्वायर इंटू डेल भी लिख सकते हो, ठीक है। तो a del square into del x cube भी लिख सकते हो, डेल एक्स क्यूब लिख दिया। अब इसका जो ये लिखा हुआ है डेल एक्स क्यूब, इसे अपन ने क्या कर दिया, सोल्व कर दिया। तो ए डेल स्क्वायर पड़ा है बाहर और डेल एक्स क्यूब को सोल्व किया तो आया एक्स प्लस एच का whole cube minus x cube, इतना आ गया। अब आगे देखिए ए डेल स्क्वायर और इस अंदर वाले को पूरे को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा three x square h plus three h square x plus h cube, इतना आ गया समझ में। अब आगे क्या होगा, आगे देखिए डेल स्क्वायर को अप्लाई कर देंगे इस पूरे पे, तो सभी में डेल स्क्वायर का गुणा कर देंगे, three a h del square x square plus three h square a del x plus plus क्या होगा, a h cube del square, ठीक है। तो इन दोनों का मान तो आएगा ज़ीरो, इसका मान आएगा ज़ीरो और लास्ट वाले का मान भी आएगा, इससे बीच वाले का मान भी आएगा ज़ीरो। अब अभी इस आगे वाले को सॉल्व करते हैं, तो आगे वाले में क्या होगा, three a h del square को वापस del into del x square के रूप में कर लिया solve, del into del x square के रूप में कर लिया सॉल्व। तो अब डेल ऑपरेट करवा देंगे एक्स स्क्वायर के ऊपर, तो देखिए थ्री ए एच डेल अंदर वाला सॉल्व किया एक्स स्क्वायर वाला, तो आया एक्स प्लस एच का whole square minus x square, ठीक है। फिर three a h del फिर इसे सॉल्व करेंगे तो आएगा two h x, two h x plus h square आएगा और माइनस एक्स स्क्वायर कट जाएगा, ठीक है। अब फिर वापस से वापस क्या होगा, डेल इन दोनों पे ऑपरेट होगा तो बाहर कितना आ जाएगा, बाहर आएगा थ्री ए एच, ठीक है। उसके बाद डेल ऑपरेट करेंगे तो सीधा इस पूरे को इसमें गुणा कर देंगे, तो पूरे को गुणा करेंगे तो क्या आएगा, सिक्स ए एच स्क्वायर, ठीक है। फिर आएगा डेल एक्स, फिर आएगा plus three a h del h square, del h square, इसका मान वापस आ गया जीरो, अंतरकलन के मूल प्रमेय से, और इसका डेल को एक्स पे ऑपरेट करवाएंगे तो six a h square x पे ऑपरेट करवा दिया तो एक्स प्लस एच माइनस का एक्स आ गया। उसके बाद में एक्स और एक्स कट गए, एच बचा और एच क्यूब आ गया, तो सिक्स ए एच क्यूब होगा इसका आंसर। तो इस प्रकार से अंतरकलन अंतरकलन की मूल प्रमेय है, उसके दो सूत्र हैं, तो दोनों सूत्रों का उपयोग करके अपन ये ज्ञात कर सकते हैं।